दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए अपने चैनल Knowledge Ka Funda को और बेल आइकॉन दबाइए जिससे आप देख पाए वीडियो सबसे पहले। Hello everyone, welcome to your own channel Knowledge Ka Funda. Knowledge Ka Funda channel में हम आपका स्वागत करते हैं इतिहास के पन्नों से। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं इतिहास के पन्नों में 29 नवंबर के इतिहास पे। दोस्तों, आप जानते हैं कि हमारा चैनल आपके ज्ञानवर्धन के लिए सदैव तत्पर है और तत्पर रहेगा। तो मित्रों, चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि 29 नवंबर की क्या प्रमुख घटनाएँ रही हैं जो कि आपको जानना आवश्यक है, चाहे वो आपकी इंटरेस्ट की बात हो, चाहे आप किसी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए देखते हैं। पहला पॉइंट है महत्वपूर्ण घटनाओं में 1516 का, जबकि फ्रांस और स्विट्जरलैंड ने फ्रेइबर्ग के शांति समझौते पर सिग्नेचर किया था। और 29 नवंबर के दिन सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में दिल्ली के बादशाह आलमगीर की हत्या की गई थी और यह आलमगीर द्वितीय थे। और 29 नवंबर के दिन ही 1775 में सर जेम्स जे ने अदृश्य स्याही का आविष्कार किया था और 29 नवंबर 1830 में पोलैंड के अंदर रूस के शासन के खिलाफ नवंबर विद्रोह की शुरुआत हुई थी। और 29 नवंबर 1870 के दिन ब्रिटेन में आवश्यक शिक्षा कानून लागू हुआ था और 1889 में 19 नवंबर के दिन बंगलुरु के लाल बाग गार्डन के अंदर ग्लास हाउस की आधारशिला मतलब कि नींव रखी गई थी। और 29 नवंबर 1916 के दिन अमेरिका ने डोमिनिक रिपब्लिक में मार्शल लॉ लगाने की घोषणा की थी। और 29 नवंबर के दिन 1944 के दिन 1944 के अंदर अल्बानिया को नाजी कब्जे से छुड़ाया गया था। कुछ और महत्वपूर्ण घटनाओं को देखते हैं। अल्बानिया को नाजी के कब्जे से छुड़ाया गया था 29 नवंबर 1944 को और 29 नवंबर 1947 के दिन भारतीय उपमहाद्वीप का विभाजन होने पर निज़ाम ने शिक्षा में शामिल होने का मतलब कि भारत में शामिल होने का यहाँ पर अपेक्षा स्वतंत्र रहना चाहा। मतलब कि यहाँ पर बात यह हुई थी कि भारतीय उपमहाद्वीप का विभाजन हो गया और इस पर निज़ाम ने भारत में शामिल होने की अपेक्षा स्वतंत्र रहना पसंद किया था। ओके, और 29 नवंबर 1949 के दिन पूर्वी जर्मनी में यूरो, यूरेनियम खदान में विस्फोट हुआ और जिसमें कुल सैंतीस सौ लोगों की मृत्यु हो गई थी दोस्तों। तो काफ़ी दुखद घटना हुई थी 29 नवंबर के दिन पूर्वी जर्मनी के अंदर। इसके बाद यहाँ पर 29 नवंबर के दिन ही 1961 में दुनिया के पहले अंतरिक्ष यात्री यूरी गागरिन भारत आए थे और 29 नवंबर 1970 में हरियाणा 100 फीसदी ग्रामीण विद्युतीकरण का लक्ष्य पाने वाला पहला भारतीय राज्य बन चुका था। और 29 नवंबर उन्नीस सौ सतासी के दिन कोरियाई विमान फ्लाइट आठ सौ अट्ठावन में थाईलैंड म्यांमार की सीमा के पास विस्फोट हुआ था और उसमें 115 लोगों की मौत हो गई थी। उन्तीस नवंबर उन्नीस सौ नवासी के दिन भारत के जो तत्कालीन प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी जी, इन्होंने इस्तीफा दे दिया था। कुछ महत्वपूर्ण जन्म और निधन की चर्चा कर लेते हैं। तो 29 नवंबर के दिन उनतीस, उन्नीस सौ पैंतीस में गुरबचन सिंह सलारिया इनका जन्म हुआ था, जो कि परमवीर चक्र से सम्मानित किए जा चुके हैं। और यहाँ पर 29 नवंबर 1913 के दिन अली सरदार जाफरी, जिनको कि ज्ञानपीठ पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है और ये एक प्रसिद्ध शायर हैं, इनका भी जन्म हुआ था। ओके, ठक्कर बप्पा जो कि अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में 29 नवंबर के दिन ये पैदा हुए थे और ये अपने सेवा कार्यों के लिए प्रसिद्ध थे। और अगर निधन की बात करें तो 1909 29 नवंबर के दिन प्रसिद्ध बांग्ला इतिहासकार रोमेश चंद्र दत्त का निधन हुआ था। और उन्नीस सौ तिरानवे के दिन 29 नवंबर में जे आर डी टाटा, जो कि आधुनिक भारत की बुनियाद रखने वाले औद्योगिक हस्तियों में से एक थे और इनका नाम सर्वोपरि रखा जाता है जे आर डी टाटा का, और इनका निधन हो गया था 29 नवंबर के दिन ही। 29 नवंबर 2015 ऑटो न्यूमैन अमेरिकी साम्राज्यवादी और शिक्षाविद थे, इनका निधन हुआ। और ओमकार नाथ श्रीवास्तव 2002 29 नवंबर, जो कि कवि और समाचार प्रचारक थे या फिर प्रसारक थे, इनका भी निधन हो गया। तो चलिए ख़त्म करते हैं। और ख़त्म करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मत भूलिए कि सब्सक्राइब करना है आपको चैनल को, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। बेल आइकॉन दबाना, शेयर करना, कमेंट करना और लाइक करना। Finally thanks for watching.